जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, चाहे कैसा भी कितना भी बड़ा काम क्यों ना हो आप लोगों का, मात्र एक दिन में पूरा होगा गारंटी के साथ। जब इस मंत्र को रात नौ बजे जपोगे तो आपका कोई भी काम हो, अनेक काम हो, चाहे वो कितना भी बड़ा हो और कितना भी छोटा क्यों ना हो, मेरा कहने का मतलब है चाहे आप इस मंत्र के ज़रिए से अपने बड़े बड़े काम भी करा सकते हैं, छोटे काम भी करा सकते हैं, उसी के साथ साथ अच्छे काम भी करा सकते हैं और बुरे काम भी करा सकते हैं। ये जो मंत्र है ये दोनों चीज़ में कार्य करता है, एक तो अच्छे कार्य में यानी कि शुभ कार्य में और एक दूसरा बुरे कार्यों में भी। तो जैसा जो करता है वो वैसे ही भरता है, चाहे वो कोई भी हो, आप हो या फिर मैं हूँ। लेकिन मैं आपको यही कहूँगी, आपको जो मैं मंत्र दे रही हूँ आप इसका मंत्र का इस्तेमाल सिर्फ सही में ही यूज़ करें, ठीक है। अगर मान लो आप गलत पे भी किसी का गलत करोगे तो उससे भी आपको कोई फ़ायदा नहीं है। एक पल का आपको सुख मिलेगा जब किसी के साथ बुरा करोगे, फिर उसके बाद लास्ट में आपके साथ भी दस गुना उससे बुरा होगा, तब आपको बिल्कुल भी सुख नहीं मिलेगा। तो आप इस मंत्र का सही में और अच्छे में ही कार्य करें, चाहे आपका कितना भी बड़ा काम हो, हर कामों में रुकावटें आती हों, कुछ भी हो, जैसा भी काम हो, वो काम आप इस मंत्र के ज़रिए से कर सकते हैं। अगर आप काली माता की पूजा पाठ अपने घर में करते हैं या फिर अन्य देवियों की करते हैं तो भी आप इस मंत्र का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने सभी कार्यों को सिद्ध कर सकते हैं। आपको करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको तो मंत्र ही जपना है, सारा काम तो आपका करेगी माता काली। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी भक्तों को पूरी जानकारी के साथ ही इस वीडियो में बताऊंगी। लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगी, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो देखिए, कुछ ऐसे भक्त हैं काली माता के भी अन्य देवी देवता भगवान के, भाई अर्जी लगा देते हैं, अरदास लगा देते हैं, सब उपाय कर लेते हैं, सब कुछ कर लेते हैं, भक्तों के पास भी जाते हैं, लेकिन इतना कुछ करने के बाद भी उनको फल नहीं प्राप्त होता, उनका कोई काम होता ही नहीं है। फिर वो दुख हो जाते हैं, परेशानी में हो जाते हैं। तो उनको आप बिल्कुल परेशान नहीं होना है, इस वीडियो को लास्ट तक देख लेना है, क्योंकि यहीं पर आपका आज से ही सारे काम सफल होंगे जब आप इस मंत्र को पूजा पाठ के समय जपेंगे। तो पहले मैं आपको सामने स्क्रीन पे मंत्र दिखा रही हूँ माता काली का। इतना प्यारा मंत्र है और छोटा सा मंत्र है। ये मंत्र तो आप रेगुलर प्रतिदिन अपनी पूजा पाठ में जप सकते हैं, इसमें कोई कठिनाई नहीं है।
सिंपल सा मंत्र है, आपको अगर आपका दिमाग अच्छा हो तो आप इसे दो मिनट में ही याद कर सकते हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। तो मंत्र दिखा रही हूँ, आप देख लो एक बार, फिर उसके बाद बताऊंगी किस तरह से आपको इसकी विधि के साथ इसका इस्तेमाल करना है और कैसे आपके कार्य होंगे, कितने दिन में होंगे, सब कुछ बताऊंगी। पहले आप मंत्र को देख लो। ओम काली के कण कण बिराजो, मोर काम साजो, किरिन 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 दुहाई कार्तिकेय की, दुहाई महाकाली तंत्र की, ठीक है। देखिए कितना प्यारा सा मंत्र है और दो लाइन का मंत्र है ये, तो आपको दो सेकंड नहीं लगेगा इसको याद करने में। मुझे तो अच्छे से याद है, आप भी इसको याद करके ही इसका इस्तेमाल करें। अब मैं आपको बताती हूँ किस तरह से आपको इसका इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो इसका इस्तेमाल करने के लिए आप लोगों को अपनी पूजा पाठ में, जैसे मान लो आप सुबह पूजा पाठ करते हो तो आप इस मंत्र को तब भी जप सकते हो, लेकिन अगर आप सुबह की पूजा में नहीं जप पा रहे हो, आप और कोई मंत्र जपते हो, तो आप रात्रि नौ बजे करीब, ठीक है, पूजा पाठ के बाद जब आप सुबह शाम की दोनों टाइम की पूजा कर लेते हैं तो उसके बाद जब रात को नौ बजते हैं तो करेक्ट नौ बजे आप लोगों को बैठ जाना है धरती के स्थान पर, दो अगरबत्ती अपने पास जलाकर, ठीक है। दो अगरबत्ती अपने पास जला के इस मंत्र को बैठ के आपको जपना है। पहले आसन बिछा लेना साफ सुथरा सा, आसन पे बिछा के थोड़ी सी गंगा जल की छींटे मार के तब आपको उस पर बैठना है और बैठ के इस मंत्र को जपते रहना है। अब इस मंत्र को कितनी बार आप जपेंगे? आप इस मंत्र को कम से कम इक्कीस बार जपेंगे, ठीक है। पहले दिन जब आप जपेंगे तो इकतालीस बार जपेंगे और दूसरे दिन से आप इस मंत्र को मात्र इक्कीस बार जपेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपको इस मंत्र को जपना है। लेकिन याद रखें, जब भी आप इस मंत्र को जपेंगे तो अपने हाथ में थोड़े से काले तिल रखेंगे, चुटकी भर, ठीक है। थोड़े से काले तिल और तीन लौंग अपने हाथ में रख के मुट्ठी से बांध के इस मंत्र को मन ही मन में जप सकते हैं या ज़ोर से भी बोल सकते हैं। और दो अगरबत्ती साथ में ज़रूर लगा लेना। और जपने के बाद आपको वो काले तिल क्या करने हैं, अपने घर के मंदिर में रख देने हैं। और जब तीसरे दिन में आप जपेंगे तब उसको आपको काले तिल को तब भी उठाना है, उसी से जपना है। मात्र आप सात दिन तक आप करके देख लो, आपका काम जो आप चाहते हैं वही काम आपका बनेगा, गारंटी दे रही हूँ मैं आपको ऑलरेडी। आप एक बार करके देखो, फिर आपको खुद अपने आप माँ काली का चमत्कार दिख जाएगा। तो चलिए भक्तों, मैंने तो आपको अच्छे से समझा दिया है। अगर आप और कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं, मैं आपका जवाब ज़रूर दूंगी। अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माँ काली आपकी मनोकामना पूरी करें।